आप कैसा जीवन जी रहे हैं, आप कैसा खाना खा रहे हैं, आप योग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये आपकी सेहत पर निर्भर करता है। देखिए, योग हेल्दी जीवन जीने के लिए बेहद ज़रूरी है। आप ये कह सकते हैं कि योग हेल्दी जीवन का आधार भी है। आज हमारे साथ मोनिका कपूर जी, जो कि डाइटिशियन और योग टीचर दोनों हैं। मैम, बरसात का मौसम है और डायबिटीज़ के मरीजों को किन खानों की चीज़ों से परहेज करना है और कैसी उनकी डाइट होनी चाहिए बरसात के मौसम में?
डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको बाहर का खाना नहीं खाना, क्योंकि इस वक्त उनको इन्फेक्शन होने का डर रहता है। तो उनको इन्फेक्शन ना हो, इस वजह से पहले बाहर का खाना नहीं खाएंगे। और थोड़ा हाई जो फ्रूट्स आ रहे हैं जिनके अंदर थोड़ा मीठा ज़्यादा होता है, उसको थोड़ा अवॉइड करके जामुन जैसी चीज़ें, जिसके अंदर जामुन वैसे भी डायबिटीज़ के लिए अच्छी चीज़ है, आप डायबिटीज़ जामुन इंक्लूड कर सकते हैं इसके अंदर। और खाने के अंदर आपको जैसे पता ही होगा कि लो ग्लाइसेमिक फूड हम खाना प्रेफर करते हैं, तो बरसातों में भी हम इसी तरीके से चलेंगे, बट सबसे पहले हम बाहर का स्ट्रीट फूड खाना बंद करेंगे, जिससे कि कोई इन्फेक्शन होने के चांसेस ना हो उनको।
मैम, बढ़ता मोटापा भारत की एक बड़ी समस्या बन चुकी है। आजकल तकरीबन करोड़ों लोग मोटापे की चपेट में हैं और बहुत से लोग घंटों जिम में बिताते हैं ताकि वे फिट हो जाएं। जब लोग वेट लॉस करते हैं तो किन खाने की चीज़ों का पर परहेज करना चाहिए और कौन सी ड्रिंक्स पीनी चाहिए? क्या ड्रिंक्स वेट लॉस के दौरान ठीक रहेंगी?
अगर हम बात करें खाने की, तो खाना घर का बना हुआ, जो कि नॉर्मल एक खाना होता है, दाल रोटी सब्ज़ी, उससे आप मोटे बिल्कुल नहीं होते। जब हम बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम पे देखना शुरू कर देते हैं तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। हम कभी कोई चीज़ ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं, कोई चीज़ कम खाना शुरू कर देते हैं। तो मेरी एडवाइस यही रहेगी कि खाने का अगर हम पोस्टमार्टम ना करके उसको एक बैलेंस्ड खाने की तरह देखें, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन और फैट को अलग-अलग ना करके उसको एक कॉम्बिनेशन बनाएं जिसके अंदर, जिससे हम अपना एक अच्छा रिलेशनशिप फूड की तरफ रख पाएँ, तो उससे वेट लॉस होने की संभावना ज़्यादा अच्छी रहती है, बजाय इसके कि हम कोई सुपर फूड खाएं या बहुत एक्सपेंसिव फूड खाएं या जो चीज़ें हमारे इंडिया में उगी नहीं रही हैं हम उनको ख़रीदने की कोशिश करें। जैसे कि फॉर एग्जांपल आजकल आवाकाडो बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है कि इससे आपका वेट लॉस होगा, बट आवाकाडो हमारा इंडिया का फ्रूट नहीं है। तो इट इज़ मच बेटर कि हम इंडियन खाने की तरफ, जो हमारा इंडियन प्रोड्यूस है उससे उसको ही कंज्यूम ज़्यादा कर पाएँ। और जैसे आपने ड्रिंक्स के लिए पूछा, तो हमारी जितनी भी ड्रिंक्स हैं, जैसे कि छाछ हो गई, जैसे कि बेल का शरबत हो गया, जामुन फालसे का शरबत हो गया, हम सब इंक्लूड कर सकते हैं। उसमें आप चीनी कम डाल सकते हैं। सत्तू हो गया, वो आप चीनी के बगैर नमक और काली मिर्च डाल के भी पी सकते हैं, वो भी हेल्दी रहेगा आपके लिए। नींबू पानी भी हो गया, कोकोनट वाटर भी हो गया, बट कोई भी चीज़ इनमें से एक्सेस नहीं करेंगे कि आप पूरा टाइम सुबह से लेकर शाम तक नारियल पानी कई लोग बहुत ज़्यादा पीना शुरू कर देते हैं क्योंकि हेल्दी है, तो उसको लिमिट कर रखेंगे कि हफ्ते में तीन से चार बार पिएँ, बहुत है।
मैम, एक समस्या है डायरिया, यानी कि जिसे आम भाषा में दस्त भी कहते हैं। जब डायरिया की समस्या होती है तो बहुत प्रॉब्लम झेलने को मिलती है और डायरिया होने के बाद शरीर में डिहाइड्रेशन की समस्या हो जाती है। तो जिन लोगों को डायरिया है उन्हें अपनी डाइट कैसी रखनी चाहिए?
डायरिया में सबसे ज़्यादा ये ख्याल रखना चाहिए कि आपको फ़ाइबर एकदम से बंद करना है। फ़ाइबर का मतलब है कि आपको ब्राउन राइस, जैसे कि आजकल बहुत प्रचलन में है, ब्राउन राइस हो गया, पूरा गेहूँ हो गया, उस तरीके जो ब्रान वाला गेहूँ होता है जिसके अंदर, उसको अवॉइड करना है कुछ टाइम के लिए जब तक कि आपकी तबीयत ठीक नहीं होती। और अपने डाइट में प्री एंड प्रोबायोटिक दोनों को इंक्लूड करना है। जैसे कि हम प्रोबायोटिक के बारे में तो जानते ही हैं, बट अगर हम प्रीबायोटिक के साथ इसको कॉम्बिना कॉम्बिनेशन करते हैं उसका, तो उसका ज़्यादा हमको बेनिफिट मिलता है। जैसे कि एग्जांपल हमारे लिए हो सकता है दही और राइस। ये दही जो प्रोबायोटिक है, राइस प्रीबायोटिक है। अगर हम इन दोनों का कॉम्बिनेशन करते हैं तो ये हमारा डायरिया के लिए तो रामबाण है। और उसके साथ में फाइबर वाली चीज़ जैसे कि फ्रूट पील के साथ नहीं खाएंगे, उसको हमेशा पील करके खाएंगे, कच्चा सलाद बिल्कुल नहीं खाएंगे और सब्जियां भी कम खाएंगे, छिलके वाली दाल कम खाएंगे, धुली दाल ज़्यादा खाएंगे, ताकि हमारे जो फाइबर है उसका इंटेक कुछ टाइम के लिए कम हो। और प्रोटीन खा सकते हैं आप, थोड़ा बहुत पनीर ले सकते हैं, चिकन का सूप भी ले सकते हैं और बस यही सब चीज़ें।
मैम, आप एक योगा टीचर हैं और आप हमारे दर्शकों को ये बताइए, योग और मेडिटेशन कितना ज़रूरी है?
अगर बात करते हैं योगा और मेडिटेशन की, तो मेरे ख्याल से जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है हेल्थ को अगर हम साइड पे रखते हैं तो हम सबसे पहले स्ट्रेस से रिलेटेड हमको जितनी भी बीमारियां होती हैं 80 टू 90 परसेंट स्ट्रेस लेवल से आती हैं। तो मेरे ख्याल से कि स्ट्रेस लेवल आपका इतना हो जाता है और आजकल की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में स्ट्रेस सभी को है, ज़्यादा हो या कम हो सभी को है, तो वो स्ट्रेस लेवल को थोड़ा कंट्रोल में रखता है। अगर स्ट्रेस लेवल आपका कंट्रोल में है तो आप खाना पीना भी अपना अच्छे से, क्योंकि आपका सोचने का तरीका अच्छा हो जाता है, तो आप अपना खाना पीना अच्छा रख सकते हो। खाना पीना अच्छा रखोगे तो आप ऑटोमेटिकली थोड़ी डिजीज़ से दूर रहोगे। और मेडिटेशन करने से आपको जो सुकून थोड़ा सा कुछ कुछ ही टाइम का चाहे मिले, पाँच या दस मिनट का, वो ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए एक मेडिसिन की तरह काम करता है। तो मेरे ख्याल से मेडिटेशन एंड योगा दोनों प्रैक्टिस करना हर एक के लिए बहुत अच्छा है, स्पेशली जो लोग कॉरपोरेट में काम करते हैं या जो बच्चे जिनके ऊपर बहुत प्रेशर है पढ़ाई का, मेरे ख्याल से उन लोगों को बिल्कुल योगा करना चाहिए। और वो हर एक फील्ड में काम करेगा, जैसे कि किसी को वेट लॉस करना है तो वेट लॉस में भी हेल्प करेगा, और आपको मेंटल स्ट्रेस बहुत है या आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हो तो उसको भी कैसे मैनेज करें स्ट्रेस को, उसके लिए वो बेनिफिशियल।
मोनिका जी ने बहुत आसान भाषा में ये समझा दिया है कि जो बच्चे जिन पर पढ़ाई का बर्डन ज़्यादा है, जिन्हें स्ट्रेस है, उन्हें योग और मेडिटेशन तो ज़रूर करना चाहिए, साथ ही हेल्दी डाइट ज़रूर लेनी चाहिए। वैसे योग और मेडिटेशन हर किसी के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि योग कई बीमारियों से बचाता है, आपको हेल्दी रखता है। और इसके लिए रोजाना सुबह उठकर मॉर्निंग वॉक पर ज़रूर जाएं, हेल्दी खाना खाएं, अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करें। और अगर आप हेल्दी और फिट रहना चाहते हैं तो आपको ये तरीके ज़रूर अपनाने होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्दी। धन्यवाद।